नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news। Rajasthan में विधानसभा चुनावों को लेकर सत्ताधारी कांग्रेस और बीजेपी ने अपने अपने स्तर पर तैयारियां शुरू कर दी है। प्रदेश के चित्तौड़गढ़ जिले में भी राजनीतिक हलचलें काफी बढ़ गई हैं। जिले के तहत पांच विधानसभा सीटें आती हैं, जिसमें तीन सीटें बीजेपी के पास हैं, जबकि दो सीटों पर कांग्रेस को जीत मिली थी। इसी कड़ी में बड़ी सादड़ी सीट बीजेपी के कब्जे में है, जो चित्तौड़ की बड़ी ही अहम सीट मानी जाती है। बता दें कि 2018 की विधानसभा चुनाव में बड़ी सादड़ी सीट पर बीजेपी और कांग्रेस के बीच ही मुकाबला रहा था। बीजेपी के ललित कुमार ओस्तवाल को करीबन सत्तानवे हजार वोट मिले थे, जबकि कांग्रेस के प्रकाश चौधरी के खाते में करीब अट्ठासी हजार वोट आए। ललित कुमार करीब नौ हजार वोटों के अंतर से ये सीट हार गए थे। तब के चुनाव में बड़ी सादड़ी विधानसभा सीट पर कुल वोटर्स की संख्या दो लाख सैंतालीस हजार नौ सौ तीस थी, जिसमें पुरुष वोटर्स की संख्या एक लाख छब्बीस हजार एक सौ पच्चीस थी, तो महिला वोटर्स की संख्या एक लाख इक्कीस हजार अस्सी थी। इसमें से कुल एक लाख अट्ठानवे हजार पंद्रह वोटर्स ने वोट डाले, जिसमें से करीब साढ़े तीन हजार मतदाताओं ने नोटा का बटन दबाया था। इसके अलावा आपको बता दें कि बड़ी सादड़ी विधानसभा सीट के राजनीतिक इतिहास की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अभी बीजेपी का कब्जा है, लेकिन 2008 के चुनाव में यहाँ पर कांग्रेस के प्रकाश चंद्र चौधरी को जीत मिली थी और उन्होंने बीजेपी के भैरू सिंह चौहान को हराया था। लेकिन 2013 में चुनाव में बीजेपी ने इस सीट पर जीत हासिल की थी। बता दें कि बीजेपी के गौतम कुमार ने प्रकाश चंद्र चौधरी को सत्रह हजार वोटों के ज्यादा अंतर से हराया था। 2018 के चुनाव में प्रकाश चंद्र को फिर हार मिली और बीजेपी के ललित कुमार ओस्तवाल चुनाव जीत गए। बीजेपी पिछले दो चुनावों से लगातार बड़ी सादड़ी सीट से जीत रही है। उसकी कोशिश इस बार चुनावी जीत की हैट्रिक लगाने की है, जबकि कांग्रेस 10 साल बाद फिर से इस सीट को अपने कब्जे में लेना चाहेगी। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। आप देखते रहिए SPN9news।